ये सब कुछ पार्टी के ऊपर डिपेंड करता है। पार्टी का कार्यकर्ता हूँ, पार्टी जो भी हमें निर्देश देगी उसका हम पालन करेंगे ईमानदारी से। भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से हम प्रभावित हैं और मोदी जी की कार्यशैली से हम प्रभावित हैं, इसीलिए हमने बीजेपी को चुना। जिस तरीके से हम लोग पढ़ाई के माध्यम से अपने इलाके को इस इस लेवल पर लेके आए हैं, उसी विजन को लेके ना हम लोग इलाके को पॉलिटिकली भी बहुत आगे लेके जाएंगे। सीएम साहब डायरेक्ट देख रहे हैं और नायब सैनी साहब भी अच्छे से उसके ऊपर नज़र लगाए बैठे हैं, तो आने वाले समय में अटेली की ग्रोथ होनी है, इसको आप मान लीजिए। आने वाले समय में अगर पार्टी ने मौका दिया तो आप ये पाओगे कि अटेली में घुसते के साथ ही लोग डिफरेंस महसूस करेंगे कि हाँ भाई ये जो है अटेली विधानसभा है। पिछले नौ सालों में मेरे ख्याल से जितनी तरक्की महेंद्रगढ़ ज़िले ने की है शायद ही किसी ने की हो। उसका एक कारण बताता हूँ मैं।
जी
एक सौ बावन डी आप देख रहे हैं, लोग चंडीगढ़ जाते थे तो चंडीगढ़ पहुंचने में सात आठ घंटे लगते थे।
जी जी। जी जी।
आज मेरे ख्याल से तीन साढ़े तीन घंटे में आदमी चंडीगढ़ चला जाता है। नाइनटीन नाइन्टी एट में पूजनीय बाबूजी ने 135 बच्चों के साथ स्कूल स्टार्ट किया महेंद्रगढ़ से, ओपी यादव जी ने, और उसके बाद सब लोगों ने मेहनत की और उस मेहनत की बदौलत हम लोग आज 17 स्कूल्स के साथ पचास हजार बच्चों को पढ़ा रहे हैं लगभग लगभग।
ओपी यादव जी। ओपी यादव जी। जी जी।
मयंक जो बच्चा है, मेरे ख्याल से अमिताभ बच्चन जी ने भी बोला है स्टेज के माध्यम से कि आज तक का सबसे यंगेस्ट स्टूडेंट है जो एक करोड़ रुपए कमा रहा है। फर्स्ट पोजीशन भी rps की, सेकंड पोजीशन भी rps की, फोर्थ पोजीशन भी rps की और सेवन्थ पोजीशन भी rps की।
बहुत अच्छी बात है, बहुत
टॉप एट में चार पोजीशंस अपनी थी। अभी हमारे स्कूलों में सभी ब्रांचेज में इकतीस तारीख को फिर एक बार टेस्ट है स्कॉलरशिप का, तो उसमें जो बच हाँ उसमें जो बच्चा नाइन्थ क्लास में आना चाहता है, टॉप थर्टी बच्चों में जो बच्चा आएगा उसका रहने का हॉस्टल में, खाने का और पढ़ने का टोटल फ्री है।
जी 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 जी। आप बताइए ना, आप लोगों को पता लगे। हम्म, हम्म।
बच्चे को कुछ भी एक रुपया भी नहीं देना।
प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। मैं हूं mahesh kumar vaid और आप देख रहे हैं NJP haryana। साक्षात्कार की कड़ी में आज हमारे साथ मौजूद हैं Manish Rao, RPS group of institutions के CEO हैं, भारतीय जनता पार्टी के बहुत सक्रिय कार्यकर्ता हैं लंबे समय से। आज इनसे विभिन्न मुद्दों पर हम बात करेंगे, सामाजिक, राजनीतिक और शैक्षणिक मुद्दों पर बात करेंगे और उम्मीद करेंगे कि आपको सारे जवाब इनसे मिलेंगे। मनीष जी, आपका सबसे पहले तो हमारे स्टूडियो में स्वागत।
Thank you sir, thank you very much. हमें
तो सबसे पहले तो लोग यही जानना चाह रहे हैं कि एक प्रतिष्ठित ग्रुप का CEO राजनीति में क्यों रुचि रखते हैं और राजनीति में आना उनका किस उद्देश्य हुआ, राजनीति में पदार्पण क्यों हुआ उनका?
सर, हम तो केवल ये चाह रहे हैं कि भाई समाज को आगे लेके जाएं। जिस तरीके से हम लोग महेंद्रगढ़ इलाके को सब लोग मिलके ना आगे लेके आए हैं, उसी तरीके से चाह रहे हैं कि हम अपने इलाके की और ग्रोथ देखना चाह रहे हैं, तो इसीलिए हम लोग पोल-, अ, politics में आए हैं।
तो राजनीति से लगता है कि राजनीति में आकर के ज़्यादा अच्छा काम किया जा सकता है, ज़्यादा लोगों के लिए काम किए जा सकते हैं।
ऐसा भी नहीं है कि ज़्यादा हो, स्कूल के माध्यम से भी हम, अ, सेवा ही कर रहे हैं और politics के माध्यम से और अच्छी सेवा करेंगे, यही एक एम है बस। और ऐसा कुछ भी नहीं है कि वो उस, उसमें कम होता है या उसमें ज़्यादा होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
2019 का जब चुनाव था तो चुनाव से पहले manish rao भी टिकट मांग रहे थे, दूसरे कई लोग टिकट मांग रहे थे, सामान्य प्रक्रिया है टिकट मांगना। और अब 2024 आने जा रहा है, 2024 के चुनाव हैं, manish rao फिर एक उम्मीदवार के रूप में खुद को देखते हैं कि मैं एक बार फिर अपनी दावेदारी जताऊंगा।
देखिए, सब कुछ पार्टी के ऊपर डिपेंड करता है।
जी।
पार्टी का कार्यकर्ता हूँ, पार्टी जो भी हमें निर्देश देगी उसका हम पालन करेंगे ईमानदारी से।
हमारे यहाँ बहुत सारे राजनीतिक दल हैं, हरियाणा में भी बहुत सारे राजनीतिक क्षेत्रीय दल भी है, राष्ट्रीय दल भी है। manish rao ने भारतीय जनता पार्टी को ही क्यों चुना?
भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से हम प्रभावित हैं और मोदी जी की कार्यशैली से हम प्रभावित हैं, इसीलिए हमने बीजेपी को चुना।
भारतीय जनता पार्टी को चुना। तो सबसे पहले शुरुआत कब हुई थी, भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कब किया था सबसे पहले?
मैंने दो हज़ार तेरह, बारह तेरह में मैंने ज्वाइन किया था और उसके बाद लगातार मैं सक्रिय हूँ और समाज के रूप में भी मैं ठीक सा काम कर रहा हूँ और जो politics के माध्यम से जो सेवा करनी चाहिए वो लगभग लगभग मैं थोड़ी बहुत कर रहा हूँ।
जी, जी।
आगे चाह रहा हूँ कि बहुत अच्छे लेवल पे मैं इसमें सक्रियता करूँ, जिससे कि आने वाले समय में मैं समाज को और आगे ले जाने में कामयाब हूँ।
जी। मनीष जी, अटेली को बहुत नज़दीक से देखा है, समझा है, अटेली के आसपास के क्षेत्र को भी देखा है। आपका दायरा वैसे भी अटेली से बाहर तक फैला हुआ है। आपका कार्य क्षेत्र, राजनीतिक कार्य क्षेत्र क्या मानते हैं, अटेली ही है या इसके बाहर भी है?
देखिए, मेरा टारगेट तो अटेली है और तो फिर पार्टी को देखना है।
जी, जी। और पार्टी को देखा।
हाँ जी, हाँ।
तो अटेली को इतना नज़दीक से देखा, समझा है, अटेली में क्या मुख्य समस्याएं आज के दिन जो आप देखते हैं कि ये अटेली में, हमारी अटेली में ये समस्याएं हैं जो?
देखिए, मैं समस्याओं के बारे में तो नहीं बोलना चाहूँगा।
जी, जी।
हाँ, ये है कि जिस तरीके से हम लोग पढ़ाई के माध्यम से अपने इलाके को इस, इस लेवल पर लेके आए हैं, उसी विजन को लेके ना हम लोग इलाके को पॉलिटिकली भी बहुत आगे लेके जाएंगे। और जो, जो, जो विजन है वो ये है कि भाई मेरा गांव अटेली में है, कनीना गांव है हमारा, और उस हिसाब से मैं देखता हूँ कि भाई आने वाले समय में ये इलाका बहुत आगे जाए, वही एक इच्छा है।
आप अच्छे से जी, जी, जी। नहीं, मेरा कहने का मतलब ये समस्याओं से ये नहीं है कि आपकी समस्याएं क्यों हैं, ना मैं एक राजनीतिक दल के प्रतिनिधि को कोई उलझाने की बात कर रहा। मेरा समस्याएं समझने का मतलब ये था कि जैसे अटेली को उपमंडल बनाने की बात थी।
दोंगड़ा हीर को उप तहसील बनाने की बात थी। मनीष जी भी इस बारे में कहीं ना कहीं हायर अथॉरिटी के पास, अपने शीर्ष नेतृत्व के पास ये समस्याएं पहुंचा रहे हैं कि अटेली को कुछ और दिया जाए। सीताराम जी से आपकी बात होती होगी, मैं उसको अलग करके नहीं देखता। एक पार्टी के कार्यकर्ता के नाते अटेली के लिए क्या आप ऐसा करना चाह रहे हैं जिनके लिए अभी प्रयासरत हैं?
देखिए, मेरे ख्याल से जो चीज़ें आप लोग आपने जो रखी हैं वो सीएम साहब के नज़रों में हैं और कहीं ना कहीं उसके ऊपर काम भी चल रहा है। आने वाले समय में आप ये देखोगे कि अटेली सचमुच में और ग्रो करेगा।
जी।
तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि भाई आगे ऊपर वाली अथॉरिटी नहीं देख रही है, सीएम साहब डायरेक्ट देख रहे हैं और नायब सैनी साहब भी अच्छे से उसके ऊपर नज़र लगाए बैठे हैं। तो आने वाले समय में अटेली की ग्रोथ होनी है, इसको आप मान लीजिए।
जी जी। हर आदमी का एक विजन होता है, रोड मैप लेकर के चलते हैं और गंभीर जिनको हम मानते हैं कि राजनीति में एक गंभीर चेहरा है, आपको हम गंभीर ही मान रहे हैं। एक गंभीर चेहरा गंभीर रोड मैप भी लेकर चलता है। आपको अगर जनता या पार्टी आपको मौका देती है और जनता आपको जो जीत देती है, उस स्थिति में एक आप जनप्रतिनिधि के रूप में एक आपके मन में ऐसा कुछ होगा कि मैं मेरी अटेली के लिए ऐसा कुछ करना चाहूँगा जो दूसरे नहीं कर पाए, या मेरे पास ये रोड मैप है, ये वर्किंग प्लेटफॉर्म है, ये वर्किंग प्लान है कि मैं ऐसा करना चाहूँ।
महेश जी देखिए, सबकी अपनी अपनी कैपेसिटी होती है।
जी।
तो रोड मैप की जो बात है, उस रोड मैप को लेके हमारे मैं अंदर लेके चल रहा हूँ और आने वाले समय में अगर पार्टी ने मौका दिया तो आप ये पाओगे कि अटेली में घुसते के साथ ही लोग डिफरेंस महसूस करेंगे कि हाँ भाई ये जो है अटेली विधानसभा है।
जी जी। ये अटेली विधानसभा इसमें इसमें देखेंगे।
हाँ जी, ये आप ज़रूर महसूस करोगे।
एक अभी हम जो बात करेंगे, जो कांग्रेस बड़े लंबे समय से जो है एक आरोप लगाती आ रही है कि महेंद्रगढ़ जिले में जो इंस्टीट्यूशंस खड़े हुए हैं, चाहे मेडिकल के हों, चाहे एजुकेशन इंस्टीट्यूट हो, विशेष रूप से सेंट्रल यूनिवर्सिटी का जिक्र करते हैं कि कांग्रेस के कार्यकाल में जो संस्थाएं खड़ी हुई महेंद्रगढ़ जिले में, वो संस्थाएं भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में खड़ी नहीं हुई। आप महेंद्रगढ़ जिले का और पूरे समग्रता में अटेली, नांगल चौधरी, नारनौल, इन सबको लेकर के एक प्रबुद्ध नागरिक के नाते भी बताना चाहें, नेता के नाते न बताना चाहें, तो आप क्या बदलाव महसूस करते हैं पिछले नौ साल में? क्या संस्थाएं कम मिली कांग्रेस की तुलना में, ज़्यादा मिली या डेवलपमेंट ज़्यादा हुआ? महेंद्रगढ़ को किस नज़र से देखते हैं आप?
मैं किसी के साथ कंपैरिजन तो नहीं करना चाहूँगा और मैं लेकिन ये बताना चाहूँगा कि पिछले नौ सालों में मेरे ख्याल से जितनी तरक्की महेंद्रगढ़ ज़िले ने की है शायद ही किसी ने की हो।
जी।
उसका एक कारण बताता हूँ मैं।
जी
एक सौ बावन डी आप देख रहे हैं, लोग चंडीगढ़ जाते थे तो चंडीगढ़ पहुंचने में सात आठ घंटे लगते थे।
जी जी। जी जी।
आज मेरे ख्याल से तीन साढ़े तीन घंटे में आदमी चंडीगढ़ चला जाता है। जिस तरीके से रोड तैयार किए गए, मेरा अपना अनुमान है उसी तरीके से ग्रोथ भी होने वाली है।
हम्म।
आप दादरी, महेंद्रगढ़ और नारनौल का रोड देखेंगे, अभी बनने लगा, लगभग लोग बन के तैयार है।
हम्म, अभी बनने लगे। हम्म।
उसमें भी आप देखोगे कि जब जब आदमी यातायात के साधन अच्छे से चलते हैं और स्पीड से चलते हैं तो वहाँ पे ग्रोथ भी होती है।
जी।
तो ये आप आने वाले समय में देखोगे और अच्छी खासी ग्रोथ हुई है, आप ये कह सकते हैं।
तो एक CEO के रूप में आपको बहुत सारे स्कूल संभालने पड़ते हैं, राजनीति में समाज के बीच रहना भी बहुत ज- जरूरी होता है। तालमेल कैसे बैठाते हैं, किस तरह लोगों के बीच पहुंचते हैं?
सर 25 साल से मेरे ख्याल से हम पब्लिक के बीच में ही हैं।
जी जी।
मैं तो गांव की एक गली गली में घूमा हुआ हूँ और हम एडमिशन्स के जब टाइम पे जाते थे तो साल में एक बार जाना होता था। इलेक्शंस तो पाँच साल में आते हैं, हम तो हर साल जो है फील्ड में होते थे और चार चार महीने लगातार काम करते थे एडमिशन्स में, और उसके बाद पूरी साल भर पब्लिक के बीच में जाना होता था।
जी जी जी।
तो जो इलाका हमारा इलाका है उसका एक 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 गली के बारे में मैं वाकिफ़ हूँ। तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि भाई कैसे तालमेल बिठाएंगे, वो भी समाज का ही काम है और ये भी समाज का ही काम है।
अगर अगर कभी ऐसी परिस्थितियां आई पार्टी की तरफ से, हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है कि अटेली के अलावा manish rao से चॉइस पूछी जाए कि क्या आप किसी दूसरे क्षेत्र में काम करना चाहेंगे, तो manish rao का जवाब क्या रहेगा?
ये सब पार्टी ये सब पार्टी को सोचना है।
ये पार्टी को सोचना है, पा- पार्टी जो चाहे संगठन में रखे, सत्ता में रखे। जो अभी संगठन में कोई दायित्व देने की पेशकश हुई कभी?
वो लोग सोच रहे हैं गंभीरता से इस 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 चीज़ के इस चीज़ के ऊपर जाके ना सोच रहे हैं वो लोग।
जी जी। गंभीर से सोच अच्छा, अभी बात करते हैं RPS Group की।
जी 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 जी।
ये आपका शैक्षणिक क्षेत्र में थोड़ा सा संक्षिप्त में हमारे दर्शकों को बताइए कि RPS Group की शुरुआत कैसे हुई। पहला स्कूल, कल हमने एक बस खड़ी देखी, बहुत हमको भी एक नंबर बस खड़ी थी, तो मुझे लगा शायद वही पहली बस होगी, तो मुझे लगा ये सवाल बहुत ज़रूरी हो गया हमारे लिए भी, हमारे दर्शकों के लिए भी, कि RPS Group का पहला स्कूल कहाँ खुला, कैसे शुरुआत हुई और आज RPS Group कहाँ खड़ा है, कितनी इंस्टीट्यूशंस हैं?
एक नंबर बस खड़ी, पहली बस वो। देखिए 1998 में पूजनीय बाबूजी ने 135 बच्चों के साथ स्कूल स्टार्ट किया महेंद्रगढ़ से, ओपी यादव जी ने।
ओपी यादव जी, ओपी यादव जी। जी जी।
और उसके बाद सब लोगों ने मेहनत की, वहाँ की जनता ने मेहनत की, बच्चों ने मेहनत की, टीचर्स ने मेहनत की, और उस मेहनत की बदौलत हम लोग आज 17 स्कूल्स के साथ पचास हज़ार बच्चों को पढ़ा रहे हैं लगभग लगभग।
जी जी।
उसमें स्कूल्स भी हैं, वेटनरी मेडिकल कॉलेज भी है, डिग्री कॉलेज भी है, इंजीनियरिंग कॉलेज भी है। तो और लगभग लगभग सेवन थाउजेंड एम्प्लॉइज हैं अपने पास, सात हज़ार बच्चों परिवारों परिवारों
डायरेक्ट इनडायरेक्ट जुड़े हुए हैं।
टीचिंग नॉन टीचिंग के लोग हैं और पचास हज़ार बच्चे हैं।
जी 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 जी। ये आपके साथ है जो आपका परिवार है।
ये हमारी स्ट्रेंथ है और ये हमारा पूरा एक परिवार है।
तो अभी हरियाणा में कितनी यूनिट्स है जो है अपनी?
सोलह हरियाणा में, एक बहरोड राजस्थान में।
एक बहरोड राजस्थान।
हाँ जी हाँ जी।
अभी बात करते हैं आपका एक स्टूडेंट मयंक, हम कल ही मयंक से मिलने गए थे, हमारी टीम मिलकर के आई है। मयंक की उपलब्धि कौन बनेगा करोड़पति से जो एक करोड़ पॉइंट्स लेकर आए, एक करोड़ रुपए मिले मुझे, तो आपको उसके लिए बधाई भी है।
एक करोड़ रुपए कमा के लाए। Thank you very much.
तो मयंक जैसे Thank you. Mayank जैसे और भी कुछ स्टूडेंट्स आप बताना चाहेंगे, इतने दिनों में, इतने लंबे सफ़र में आईआईटीएन निकले हैं, कुछ नीट में निकले होंगे, आप थोड़ी सी स्कूल की अपनी इंस्टीट्यूशंस की उपलब्धियां बता सकते
मयंक जो बच्चा है, मेरे ख्याल से अमिताभ बच्चन जी ने भी बोला है स्टेज के माध्यम से कि आज तक का सबसे यंगेस्ट स्टूडेंट है जो एक करोड़ रुपए कमा रहा है, वो एट्थ क्लास में पढ़ रहा है। और ये तैयारी जो है हम लोग नीचे से ही स्टार्ट करते हैं, थर्ड फोर्थ फिफ्थ से ही ऐसी तैयारी शुरू करते हैं कि जब बच्चा ऊपर तक जाता है तो वो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक कर सकता है। अब जैसे एक करोड़ बच्चे ने कमाए, ये एक दिन की मेहनत नहीं थी, ये बहुत सालों की मेहनत थी। ये बच्चा स्टार्टिंग से अपने यहाँ पढ़ रहा था।
हम्म, हम्म, हम्म।
अभी कुछ दिन पहले आपने सुना होगा कि एक science quiz government of Haryana ने कंडक्ट करवाई थी।
जी, जी।
क्या होता है कि पहले वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होती है, फिर वो जोनल लेवल पे होती है।
जी, जी।
तो नारनौल में डिस्ट्रिक्ट साइंस स्पेशलिस्ट ने करवाई, वहाँ पर RPS नारनौल फर्स्ट पोजीशन के साथ जोनल लेवल पे क्वालिफाई करके गया।
जी, जी।
फिर रेवाड़ी में हुई वही डिस्ट्रिक्ट साइंस क्विज, उसमें अपने यहाँ तीन स्कूल हैं, कोसली, हासाका, रेवाड़ी और धारूहेड़ा।
जी। हम्म।
तीनों के तीनों स्कूल बेस्ट पाँच में with first position RPS Dharuhera zonal level पे क्वालिफाई करके गए।
बहुत अच्छी बात।
उसके बाद गुरुग्राम में भी हुई, गुरुग्राम में भी RPS सेक्टर 89 का स्कूल फर्स्ट पोजीशन के साथ जोनल लेवल पे क्वालिफाई किया।
जी।
हम बड़े पॉजिटिव लोग हैं, तो हमने टारगेट लिया कि भाई फर्स्ट पोजीशन भी हमारी हो जोनल लेवल पे, सेकंड भी हमारी हो, थर्ड भी हमारी हो।
जी, जी।
तो जिस तरीके से ना फेसबुक की एआई काम करती है ना कि भाई जो पोस्ट लाइक करते हैं तो वो फेसबुक आपके टेस्ट को पहचान लेती है, तो आगे आगे फिर वही पोस्ट आती जाती चली जाती है।
जी, जी। जी, जी, जी। हम्म।
तो हमने डिस्कस किया कि मैंने कहा यार क्यों ना सारी पोजीशंस अपनी हो।
हम्म।
वहाँ पे जो स्कूल्स आए हुए थे जोनल लेवल पे, district Faridabad, district Gurugram, district Palwal, Nuh, Rewari और महेंद्रगढ़, छह डिस्ट्रिक्ट के स्कूल्स थे।
हम्म। जी, जी। हम्म।
उसमें थर्टी टीम्स थी, बेस्ट थर्टी टीम्स थी टॉप फाइव डिस्ट्रिक्ट से। बेस्ट थर्टी में से हम बेस्ट एट में गए। पहले तो पांच टीमें RPS की थी, उसमें से चार टीमें क्वालिफाई कर गई। फिर वो ओरल क्यूज करवाते हैं, गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा की स्कीम है, बीस हज़ार रुपये एक टीम को प्राइज भी देते हैं।
जी, जी।
उसमें आपको जानकर बड़ा अच्छा सा लगेगा कि फर्स्ट पोजीशन भी RPS की, सेकंड पोजीशन भी RPS की, फोर्थ पोजीशन भी RPS की और सेवन्थ पोजीशन भी RPS की।
बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी।
टॉप एट में चार पोजीशंस अपनी थी। तो ये एक दिन की तैयारी नहीं है, बहुत सालों की तैयारी है।
जी, जी। लंबे स्ट्रगल का परिणाम।
हाँ जी, और ये तैयारी कैसे होती है? जब टीचर्स अच्छे होते हैं, बच्चे अच्छे होते हैं, माहौल अच्छा बनता है, तो ये रिजल्ट्स आते हैं।
एक एजुकेशन इंस्टीट्यूट चलाते हो आप, आपने सारा देखा होगा, बहुत बार गरीब बच्चे भी कई बार पहुंच जाते हैं, उनकी मदद की भी अपेक्षा आपसे होती है। हम Manish Rao जी से जानना चाहेंगे, कुछ ऐसे विद्यार्थियों की भी मदद हो रही है आपकी इंस्टीट्यूशंस के माध्यम से जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं?
मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहूँगा कि लास्ट ईयर हमने स्कॉलरशिप टेस्ट रखा।
जी, जी।
स्कॉलरशिप टेस्ट में नाइन्थ में थर्टी स्टूडेंट्स लिए हमने सुपर थर्टी नाम दिया हमने उसको, और प्लस वन में मेडिकल, नॉन मेडिकल, आर्ट्स और कॉमर्स, चारों स्ट्रीम्स में थर्टी थर्टी स्टूडेंट्स लेने।
जी, जी। जी जी।
तो वन ट्वेंटी तो यहाँ पर हो गए, थर्टी वहाँ पर हो गए, लगभग लगभग वन फिफ्टी स्टूडेंट्स को हमने रहने का, खाने का, पढ़ने का सब कुछ फ्री रखा और बच्चे पढ़ भी रहे हैं।
जी।
वो वन थर्टी फोर ए में जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो बच्चे आईआईटी क्रैक कर रहे हैं, वो बच्चे आईआईटी में जा रहे हैं, एनआईटी में जा रहे हैं और उनका पैकेज लगभग लगभग fifty to sixty lakhs per annum उनको मिल रहा है।
मतलब अच्छा कर रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी, गरीब बच्चों के लिए भी हमारे पास वो सब चीज़ें हैं और कहीं कोई पार्शलिटी नहीं है।
जी जी।
जो बच्चा वन थर्टी फोर ए में है वो अच्छे बच्चों के साथ मतलब अच्छे सेक्शन में बैठा है।
जी जी।
ऐसा नहीं है कि भाई उस, उस बच्चे को तो अलग से सेक्शन बना दो और वहाँ पे पढ़ा दो, नो।
जी। अभी एक सवाल एनईपी को लेकर के, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 को लेकर के, आ, सरकार इस पे काफ़ी जोर दे रही है। जो आप एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस चलाते हैं, क्या धारणा है आपकी एनईपी के बारे में?
देखिए, आने वाला समय हिंदुस्तान का है।
हम्म।
हम टॉप टेन में थे, फिर बेस्ट फाइव में आए और हम बहुत जल्दी फर्स्ट पोजीशन पे भी होंगे। और उसमें ही जो एनईपी है इसका बहुत बड़ा रोल होगा, बहुत बड़ा रोल होगा। हर बच्चे को आज़ादी होगी अपनी लैंग्वेज के साथ आगे बढ़ने की, क्योंकि comfort
अगर sorry sorry to interrupt you, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एनईपी में एआई पर भी जोर दिया गया है,
सौ परसेंट दिया गया।
तो एआई के खतरों के बारे में भी आप बताएंगे मुझे जो थोड़ा सा।
देखिए, खतरा तो मैं नहीं समझ, मैं खतरा तो नहीं समझता, आदमी के ऊपर डिपेंड करता है ये तो सारा का सारा।
पहले पॉलिसी के बारे में, फिर एआई के खतरे के बारे में। जी जी।
हम, मैंने कहा ना, मैं तो बड़ा पॉजिटिव आदमी हूँ।
जी जी।
हम हम तो केवल और केवल अच्छाइयाँ लेना जानते, अच्छाइयाँ लेना चाहते, बस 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 बस।
सकारात्मक देख, गिलास आधा भरा हुआ देखना है,
तो आने वाला समय हिंदुस्तान का इसीलिए कि एनईपी और छोटे छोटे जो गवर्नमेंट कदम उठा रही है वो सकारात्मक रूप से मतलब कहीं ना कहीं हमारे लिए पॉजिटिव होंगे।
पॉजिटिव।
हाँ जी। और महेश जी, मैं तो आपको ये भी बताना चाहूँगा कि अभी हमारे स्कूलों में सभी ब्रांचेज में इकतीस तारीख को फिर एक बार टेस्ट है स्कॉलरशिप का।
जी जी जी। आप बताइए ना, आप लोगों को पता लगे।
तो उसमें जो बच हाँ उसमें जो बच्चा नाइन्थ क्लास में आना चाहता है, टॉप थर्टी बच्चों में जो बच्चा आएगा उसका रहने का हॉस्टल में, खाने का और पढ़ने का टोटल फ्री है।
हम्म हम्म।
बच्चे को कुछ भी एक रुपया भी नहीं देना।
मैंने कल बात कर रहा था, मैंने सुना हरियाणा से बाहर के बच्चे भी हॉस्टल में पढ़ रहे हैं आपके पास।
हाँ जी, हाँ जी, बनारस से हैं, मतलब आपका बिहार से हैं, आंध्रा से हैं, तमिलनाडु से हैं, बहुत स्टेट्स के बच्चे अपने पास हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो थर्टी फर्स्ट को जब बच्चे आएंगे तो वो उनका रजिस्ट्रेशन ऑन the spot होगा, कोई चार्जेस नहीं है। बच्चा टेस्ट देगा, टेस्ट के बिहाफ के ऊपर जो परफॉर्मेंस आएगी उसको उस हिसाब से स्कॉलरशिप मिलेगी।
हम्म।
तो इसमें गरीब बच्चा भी आ सकता है, अच्छा बच्चा भी, अमीर बच्चे का, अमीर पेरेंट्स के बच्चे आ सकते हैं, तो उसमें कहीं कोई बाउंडेशन नहीं है।
ये हमारी शैली शर्मा कह रही थी कि कल मैं एक सवाल पूछूंगी, तो मैंने कहा पूछ लेना।
हाँ, चार क्वेश्चन पूछे।
नहीं, ये क्वेश्चन ये पूछना चाह रहे, तेरा क्वेश्चन मैं ही पूरा कर देता हूँ। ये हम जानना चाह रहे हैं कि अगर भारतीय जनता पार्टी 2024 में, जरूरी नहीं सबको टिकट मिले, टिकट के दावेदार बहुत होंगे, टिकट नहीं देती है तो manish rao का क्या कदम?
देखिए, मैं तो फिर एक बार बोलूँगा, मैं बड़ा पॉजिटिव आदमी हूँ। सारा पार्टी को सोचना है, सब कुछ पार्टी को सोचना है। जैसा पार्टी हमें आदेश देगी हम उसके ऊपर हंड्रेड परसेंट अपना काम करेंगे।
समर्पित सिपाही।
हाँ, hundred percent sir.
तो आपको ये हो गई, पिछली पंक्ति वाला कभी भी आगे आ सकता है। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।
Thank you very much sir, बहुत बहुत धन्यवाद।